Hello friends, welcome to the class. My name is Sudhir. Let's start today's session. हम लोग pt 365 कवर कर रहे थे विजन का, जिसमें हम लोग Indian Polity सेक्शन कवर कर रहे थे। हम लोगों ने अब तक छः पिलर इंपॉर्टेंट कंप्लीट कर लिए हैं। आज ये सातवां इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिसमें हम लोग समझने वाले हैं इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल, उसके अलावा हम लोग वैधानिक बॉडी, उसके अलावा जितने भी कार्यकारी यानी एग्जीक्यूटिव बॉडीज़ हैं उनको हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन यहाँ से निकलता है। सबसे जो पहला इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसमें है सीबीआई और ईडी के बारे में। अभी सेंट्रल गवर्नमेंट एक ऑर्डिनेंस लेकर आई जिसके तहत उन्होंने क्या किया कि सी सी सीबीआई और ईडी का जो डायरेक्टर होते हैं उनके पीरियड को, जो टाइम पीरियड होता है उनका टेनर जितना भी होता है उसका दो साल से बढ़ा के पाँच साल कर दिया। ठीक है, तो अब पाँच साल के लिए अपने पद पर रहेंगे सीबीआई और ईडी के डायरेक्टर। अब बात कर लेते हैं सीबीआई की। तो सीबीआई की स्थापना कैसे हुई? एक इंपॉर्टेंट एक्ट था जिसका नाम है Delhi special police establishment act 1946। इसके तहत स्थापित किया गया था सीबीआई को, जबकि ईडी, जो ईडी बॉडी है, इसको स्थापित किया गया था फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट 1947। दोनों में डिफरेंस समझिए। सीबीआई एक साल पहले वाली एक्ट यानी 1946 इस पर Delhi special police establishment act से स्थापित की गई, जबकि आप यहाँ से देख सकते हैं ईडी जो है वो एक साल बाद फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट 1947 के द्वारा स्थापित की गई। बात कर लेते हैं सीबीआई की जो स्थापना हुई किस मिनिस्ट्री के तहत आती है। ये जो मिनिस्ट्री है ministry of personnel public grievances and pension के तहत आती है, जबकि दूसरी ओर जो ये ईडी है, ये ईडी आती है ministry of ministry of finance के तहत। ये मिनिस्ट्री ऑफ जो है पर्सनल पब्लिक ग्रीवांसेस के तहत आती है सीबीआई, जबकि जो ईडी है ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के तहत डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंदर काम करती है, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट। ये दोनों में डिफरेंस इसलिए कंपेरेटिवली पढ़ रहे हैं क्योंकि दोनों में डिफरेंस तो कई बारी हम लोगों को कंफ्यूज कर देता है, तो ये एक इंपॉर्टेंट बात थी। अब बात कर लें कि स्थापना कैसे हुई सीबीआई की। तो सीबीआई की स्थापना हुई संथानम कमेटी, इन्होंने एक रिपोर्ट प्रस्तुत करी थी करप्शन को लेके, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन। इसको लेके 1964 में एक रिपोर्ट प्रस्तुत करी थी और उसी रिपोर्ट के अनुसार कहा गया कि एक सीबीआई एक बॉडी है जिसको स्थापित कीजिए, तो गवर्नमेंट ने स्थापित किया। अभी जब लोकपाल बिल आया था 2013 वाला, लोकपाल बिल 2013 में जब लोकपाल एक्ट बन गया था, उसमें प्रिस्क्राइब किया गया कि सीबीआई के डायरेक्टर जो है वो कैसे अपॉइंट किए जाएंगे। तो उन्होंने कहा कि इस एक्ट में कहा गया कि सीबीआई के जो डायरेक्टर हैं वो अपॉइंट किए जाएंगे रिकमेंडेशन ऑफ अ कमेटी, एक कमेटी के रिकमेंडेशन पे जो है किया जाएगा, जिसमें कौन-कौन से मेंबर होंगे, पीएम होंगे, लीडर ऑफ अपोजिशन होंगे, लोकसभा लोकसभा, माफ़ कीजिए, leader of opposition in Lok Sabha, Lok Sabha में जो लीडर ऑफ अपोजिशन है वो होंगे। उसके अलावा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया या कोई जज सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो चीफ जस्टिस के द्वारा नॉमिनेट किए जाएं। तो ये इंपॉर्टेंट बात है कि कैसे सीबीआई के डायरेक्टर जो है अपॉइंट किए जाते हैं। तो PM, leader of opposition in Lok Sabha, chief justice of India या उनके द्वारा नामित कोई सुप्रीम कोर्ट का जज, यही सीबीआई के डायरेक्टर को चुनने की कमेटी में मेंबर होते हैं। इसके अध्यक्ष पीएम होते हैं और उनकी रिकमेंडेशन के, इस कमेटी के रिकमेंडेशन के आधार पर ही सीबीआई के डायरेक्टर की नियुक्ति होती है। ये कहानी हुई थी लोकपाल एक्ट 2013 में। अब देखो, एक सवाल मन में आता होगा कि ये लोकपाल एक्ट बीच में कहाँ से आ गया भाई? तो देखो, लोकपाल एक्ट 2013 में आया था, बहुत विवाद चल रहा था, लेकिन लोकपाल में एक प्रावधान था कि इनको मदद कौन करेगा, लोकपाल को मदद कौन करेगा। तो उन्होंने कहा कि सबसे इंपॉर्टेंट बॉडी कौन है, सीबीआई है। तो सीबीआई मदद करेगी लोकपाल को। सीबीआई और भी बहुत सारे लोगों को मदद करती है, जैसे कि जो है ये मदद करती है सेंट्रल विजिलेंस कमीशन, सीबीसी को भी मदद करती है, लोकपाल को भी मदद करती है। तो चूंकि लोकपाल को मदद लेनी थी सीबीआई से, इसलिए सीबीआई चूंकि कोई वैधानिक बॉडी तो है नहीं, ठीक है, वैधानिक बॉडी तो है नहीं, इसके चलते इन्होंने लोकपाल एक्ट में एक प्रोविज़न कर दिया, लोकपाल एक्ट में एक प्रोविज़न कर दिया और कहा कि देखो अगर सीबीआई के डायरेक्टर को, जैसे हमको लोकपाल एक, एक ऐसी बॉडी है जो बिल्कुल करप्शन को ख़त्म करने की कोशिश कर रही है और वो मदद ले रही है सीबीआई से, और सीबीआई का अगर डायरेक्टर भी, डायरेक्टर ही अगर एक ट्रांसपेरेंट तरीके से अपॉइंट नहीं हुआ तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा, ये अपने फैसले कैसे देंगे। तो इसलिए उन्होंने कहा कि एक काम करते हैं, सीबीआई का जो डायरेक्टर है ना उसको भी अपॉइंट करने का एक तरीका निकालते हैं। तो ये तरीका निकाला गया ताकि ट्रा-, ताकि ट्रांसपेरेंसी मेंटेन रहे, करप्शन कम हो और चीज़ें ठीक हो, ईमानदारी वाले काम हो, इसलिए ऐसा किया गया। अब देखो, जो सीबीआई है ये एक नोडल एजेंसी भी है, नोडल पुलिस एजेंसी है जो कोऑर्डिनेट करती है इंटरपोल मेंबर कंट्रीज़ के साथ, ठीक है। तो इंटरपोल वाला कोई भी मैटर आता है तो सीबीआई ही डील करती है। एक इंपॉर्टेंट प्रोविज़न है जिसको लेके हमेशा से चर्चा होते रहता है, वो ये है कि क्या स्टेट गवर्नमेंट की अनुमति के बिना सीबीआई कोई स्टेट के मुद्दे की जानकारी का जांच कर सकती है, कि इन्वेस्टिगेशन कर सकती है। तो देखो, बहुत साफ-साफ ये लिखा हुआ है कि इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस ऐसा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट ऑथराइज करती है सीबीआई को कि इन्वेस्टिगेट करे किसी भी मैटर को, किसी भी क्राइम वाले मैटर को उस पर्टिकुलर स्टेट पे। सपोज करो वेस्ट बंगाल में ये मैटर हुआ था, वेस्ट बंगाल में सपोज करो कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने कह दिया कि जाओ इस मैटर के इन्वेस्टिगेशन कीजिए आप। तो अब अगर वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट अनुमति नहीं देती है तो सीबीआई को वापस जाना पड़ेगा। अगर वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट खुद से कहती है कि आइए सीबीआई हमारे यहाँ इस मैटर की जो है छानबीन कीजिए, तो सीबीआई जा सकता है। लेकिन अगर सेंट्रल गवर्नमेंट भेज रही है और उसको स्टेट गवर्नमेंट अनुमति नहीं दे रही है तो वो मैटर कभी भी डिस्कस नहीं किया जाएगा या उसका इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस स्टार्ट नहीं होगा उस पर्टिकुलर स्टेट में।
हाँ, ये अलग बात है कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट ने अगर कोई फैसला दिया है तो सीबीआई इन्वेस्टिगेट कर सकती है उस पर्टिकुलर स्टेट में, उसमें चाहे स्टेट का कंसेंट हो या ना हो। लेकिन अगर सेंट्रल गवर्नमेंट भेजती है तो इसमें स्टेट का कंसेंट ज़रूरी है, अनिवार्य है। ठीक है, अब बात करते हैं ईडी के बारे में। ये law enforcement and economic intelligence agency है, जो कि स्थापित किया गया है फॉरेन एक्सचेंज एक्ट 1947 के तहत। और सबसे पहले ये 1956 में इन्फोर्समेंट यूनिट के तौर पे स्थापित किया गया था, बाद में रिनेम कर दिया गया 1957 में इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के तौर पे। नाउ ये काम करती है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत, डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के तहत। दो इंपॉर्टेंट लॉज हैं जिससे डील करती है अपनी ईडी। एक पहला इंपॉर्टेंट है फेमा और दूसरा है पीएमएलए। तो FEMA foreign exchange management act 1999, इसकी सारे प्रावधानों को कौन देखता है? ईडी देखता है। उसके अलावा मनी लॉन्ड्रिंग से निपटने के लिए prevention of money laundering act 2002 आया था, इसमें जो भी प्रावधान है उसको लागू करवाने का काम कौन करता है? ईडी करवाता है। तो ईडी दो इंपॉर्टेंट एक्ट के साथ खेलता है, पहला फेमा और दूसरा पीएमएलए। दो इंपॉर्टेंट एक्ट है, इनका नाम याद रखना है, बहुत ज़रूरी है। बाकी फेमा हमेशा चर्चा में रहता है, तो इसलिए फेमा को देखते रहिए। जब भी इसके, इससे रिलेटेड कोई स्लाइड मिले तो उसको एक बार रिवाइज ज़रूर करिए। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ की बात करते हैं, पीसीआई की बात कर लेते हैं, प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया। बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी तो नहीं है, लेकिन फिर भी चर्चा में रह रही है। अभी इनके चेयरमैन को अपॉइंट नहीं किया गया, इसके चलते चर्चा में थी। बात कर लेते हैं कब बनी। 1966 में बनी, ऑटोनॉमस कानूनी और अर्ध न्यायिक बॉडी है, क्वासी जुडिशियल बॉडी है। कोई भी एक मेंबर छः सालों से ज़्यादा काम नहीं कर सकता इस ऑर्गेनाइजेशन में, ठीक है, मतलब तीन तीन साल करके दो बारी हो गए। ओके, बात कर लेते हैं नेशनल कमीशन फॉर सफाई कर्मी, सफाई कर्मचारी, ये इम्पोर्टेंट है। अभी कैबिनेट ने अप्रूव किया है एक्सटेंशन इनका कार्यकाल, जो नेशनल कमीशन फॉर सफाई कर्मचारी हैं, इनका जो जो ये कमीशन बना था उसका कार्यकाल को तीन साल के लिए और बढ़ा दिया गया है, बियॉन्ड 2022, 2022 के बाद भी इसको कर दिया गया है। इसके चलते कमीशन इंपॉर्टेंट है। बात करते हैं कब बनी ये कमीशन। 1993 में बनी है। एक नेशनल सफाई कर्मचारी एक्ट आया था 1993 में। अ, पहले ये सिर्फ और सिर्फ चार सालों के लिए बनाया गया था, बाद में इसको एक्सटेंड किया गया 2004 तक। उसके बाद इसको अब देखो अभी ऐसे ऐसे बढ़ाते बढ़ाते 2022 से भी तीन साल और बढ़ा दिया गया, ठीक है। तो हर जब इसका टेन्योर ख़त्म होता है तभी इसको बढ़ा दिया जाता है दो तीन सालों के लिए। तो पिछले काफ़ी सालों से ऐसा चल रहा है। याद क्या रखना है कि 1993 में बना था और उसके बाद इसको हमेशा एक्सटेंशन मिलती रही।
एक और इम्पॉर्टेंट बात है कि ये एक प्रकार की गैर वैधानिक बॉडी है। 2004 में जब इसका टेनर बढ़ाया गया तो उसके बाद इसको गैर वैधानिक बॉडी के तौर पे स्थापित कर दिया गया। काम क्या है इसका? देखिए, इस कमीशन का काम क्या है? काम ये है कि देखो, गवर्नमेंट को स्पेसिफिक प्रोग्राम्स के बारे में जो है रिकमेंडेशन देना कि कैसे सफाई कर्मी का वेलफेयर हो सकते हैं। उसके अलावा implementation of provision of employment as a manual scavenger and their rehabilitation act 2013, इसके इम्प्लीमेंटेशन को मॉनिटर करना, ठीक है। उसके अलावा अगर कोई आ, किसी प्रकार का कंप्लेन आता है सफाई कर्मी से रिलेटेड, तो उसका सारा मामला जो है ये कमीशन देखेगी। तो बड़ी इंपॉर्टेंट बॉडी है। बात करते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बॉडी की, National Backward Classes Finance and Development Corporation and National Schedule Caste Finance and Development Corporation, इसकी बात कर लेते हैं। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग वित्त और विकास निगम तथा राष्ट्रीय अनुसूचित जाति वित्त और विकास निगम, इसकी बात कर लेते हैं। अब क्या हुआ है कि अभी कोविड पेशेंट को फूड डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए ये बॉडी आगे आई थी और एक इनिशिएटिव इन्होंने लिया था कि कोविड जो पेशेंट है उनको हम फूड डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। फूड डिस्ट्रीब्यूशन प्रोग्राम स्टार्ट किया गया था इस कॉरपोरेशन के द्वारा। ये एक non not for profit company है। इंपॉर्टेंट बात है, देखो ये कॉरपोरेशन है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के तहत बनाई गई थी और ये Ministry of Social Justice and Empowerment के तहत आती है। Ministry of Social Justice and Empowerment के तहत आती है। ये एक नॉट फॉर प्रॉफिट कंपनी के तौर पे काम करती है। कंपनीज एक्ट 1956 के तहत रजिस्टर्ड है और प्रमोट करती है इकोनॉमिक एंड डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ को। पूरी तरीके से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक कंपनी है जिसको आ, आ, जो है कंपनीज एक्ट 2013 के तहत मान्यता प्रदान किया गया है, इनकॉर्पोरेट किया गया है। तो ये एक इंपॉर्टेंट बॉडी है जिसके बारे में आपको जानना था, जिन्होंने अभी हाल फिलहाल में बड़ा अच्छा काम किया है, इसके चलते ही बॉडी न्यूज़पेपर्स में थी। pt 365 में इतने ही इंपॉर्टेंट बॉडी थे जो चर्चा में इनके हिसाब से, मतलब pt 365 में बहुत कम है, बहुत कम बॉडीज़ हैं और इनको ऐड करनी चाहिए थी बॉडीज़ को। जैसे सीबीसी को ऐड करना चाहिए, वो भी इंपॉर्टेंट बॉडी है। इलेक्शन कमीशन को इंक्लूड करना चाहिए था, वो भी चर्चा में थे, बट इन्होंने इसलिए नहीं इस किया होगा क्योंकि एक तो फिर pt 365 बहुत मोटा होता चला जाता और इलेक्शन कमीशन एक ऐसा टॉपिक जिसको आपको पढ़ के ही जाना, आप स्किप नहीं मार सकते, ठीक है। तो इसलिए भी उन्होंने वो सारे टॉपिक्स इसमें इंक्लूड नहीं किए। बाकी ऐसा नहीं है कि सिर्फ इतने ही टॉपिक इंपॉर्टेंट है और बहुत सारे वो बॉडीज़ हैं जो इंपॉर्टेंट हैं जिनको हमको पढ़ के जाना चाहिए था, ठीक है।
अब हम लोग नेक्स्ट मूव करते हैं पिलर नंबर एट विजन का जो pt 365 है उसका चैप्टर नंबर एट पे मूव करते हैं। उसमें आ, कुछ इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट हैं गवर्नेंस से रिलेटेड, ठीक है, तो उसको हम लोग चर्चा करेंगे। अब देखो चैप्टर नंबर सेवन बहुत छोटा था, तो चैप्टर नंबर सेवन और चैप्टर नंबर एट को मर्ज कर देते हैं दोनों, नहीं तो मैं सेपरेट अलग अलग वीडियोस बनाता अलग अलग चैप्टर्स के, बट ये वाला चैप्टर इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है कि इससे क्वेश्चन निकले, है बहुत सारे टॉपिक्स बट इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, क्योंकि गवर्नेंस वगैरह से इतने क्वेश्चन नहीं निकलते। हालांकि प्रीलिम्स में जो इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स होते हैं, स्कीम्स होते हैं गवर्नेंस से रिलेटेड, उससे क्वेश्चन निकलते हैं। बट अब सिटीजन चार्टर अभी न्यूज़पेपर्स में, क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज ने National Institute for Rural Development and Panchayati Raj के साथ एक कोलेबोरेशन किया, उसके बाद एक model panchayat citizen charter framework तैयार किया। तो इसकी बात मैं इसी इसी के चलते ये जो है सिटीजन चार्टर चर्चा में था, बाकी इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। ग्राम पंचायतों की व्यवस्था किस आर्टिकल के तहत की जाती है वो पूरा आपको ग्राम पंचायत वाला पूरा चैप्टर है उसको पढ़ना चाहिए। पंचायती राज सिस्टम वाला आर्टिकल टू फोर थ्री जी ये प्रावधान करता है कि बेसिक सर्विसेज रूरल एरियाज़ में प्रोवाइड रहे और एक ग्राम पंचायत बनाई जाए जो लगभग मुद्दे जो ग्राम में है उनको टैकल करे। तो ये टू फोर थ्री जी इतना इम्पोर्टेंट तो है ही, लेकिन अब इसको पूरा जितने भी इम्पोर्टेंट आर्टिकल इससे जुड़े हुए हैं उन सबको कवर कीजिए, तभी ये चीज़ों में जो है थोड़ा सा आपका समझने में मज़ा आएगा। बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या है? प्रोफेशनलिज्म लेके आना पंचायती राज सिस्टम में, और उसके अलावा पेशेवर लोगों को पंचायती राज सिस्टम में शामिल करना, डिस्ट्रीब्यूशन मेंटेन करना, सर्विलांस अच्छा करना, यही सब चीज़ें हैं। तो ये सब बोल बच्चन है, प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से एक भी पॉइंट इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको आप छोड़ दीजिए। एक इंपॉर्टेंट बॉडी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, यहाँ पे देखिए, यहाँ National Institute of Rural Development and Panchayati Raj, ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप देख लीजिए। ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है, रूर, रूरल डेवलपमेंट में जितना भी इंपॉर्टेंट रिसर्च करना होता है वो यही करती है। उसके अलावा इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड है यूएनएसकेप के तहत, एक सेंटर ऑफ एक्सेलेंस है। उसके अलावा स्टडी करता है फंक्शनिंग ऑफ पंचायती राज इंस्टीट्यूशन। उसके अलावा क्या करता है, पॉलिसीज़ को बेटर इंप्लीमेंट करवाने के लिए रिकमेंडेशन करता है, technology ट्रांसफ़र और टेक्निकल technology पार्क वार्क बनाने का काम करता है। तो ये रूरल डेवलपमेंट से रिलेटेड जितने इंपॉर्टेंट काम है वो सब करता है, ठीक है। याद इतना रखना है कि ऑटोनॉमस बॉडी है, ये इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड भी है यूएनएसकेप के अंतर्गत, सेंटर ऑफ एक्सेलेंस है। उसके अलावा पंचायती राज से रिलेटेड जितने मामले हैं उनकी उनको स्टडी करता है, उन पर रिसर्च इनोवेशन करता है। अगर बात करें कि पहली बारी सिटीजन चार्टर का कॉन्सेप्ट कहाँ से आया था, तो पहली बारी सिटीजन चार्टर का कॉन्सेप्ट आया था यूनाइटेड किंगडम में नाइनटीन नाइन्टी वन में। उसके बाद इंडिया ने अडॉप्ट किया सिटीजन चार्टर नाइनटीन नाइन्टी सेवन में।
Department of administrative reform and public grievances एक इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट है जो कि सिटीजन चार्टर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव होता है वो लेते हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट फॉर्मुलेशन करना होता है सिटीजन चार्टर को ऑपरेशनलाइज कैसे किया जाएगा वो सारा मैटर देखते हैं department of administrative reforms and public grievances. इतनी इंपॉर्टेंट बॉडी है नहीं जिसको हम याद रखें। एक इंपॉर्टेंट टर्म यहाँ पे दिया हुआ है, पंचायती राज इंस्टीट्यूशन ने एक Mysore declaration on service delivery by panchayat ये स्टार्ट किया था। मैसूर डिक्लेरेशन एम क्या करता है? एम करता है सिटीजन सेंट्रिक सर्विसेज को रिकॉग्नाइज करने का, ठीक है। तो 16 जो है राज्यों ने साइन किया है मैसूर डिक्लेरेशन पे। जितना जल, जल्दी हो सकेगा उतना जल्दी सिटीजन सेंट्रिक सर्विसेज को आपके घर के आसपास डिलीवर करवाया जाएगा, आपके घर तक डिलीवर करवाया जाएगा या कोई सेंटर ओपन करवा दिया जाएगा जिससे सिटीजन सेंट्रिक सर्विसेज आप तक पहुंच पाए। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ पंचायत के द्वारा लिया गया है, मैसूर डिक्लेरेशन। तो इंपॉर्टेंट है Mysore declaration service delivery by panchayat, ठीक है, ये इससे रिलेटेड है, इतना टर्म याद रखना। ओके, उसके अलावा बात करते हैं, ये वाला एक्ट इसलिए बात नहीं कर रहा right to citizen for time bound delivery of goods and services, इसलिए क्योंकि ये लैप्स हो गया था 2014 में लोकसभा में, इसके चलते इसको चर्चा करने का कोई तुक नहीं बनता है यहाँ पे। अब बात कर लेते हैं मेजर इनिशिएटिव जो गवर्नमेंट ने लिया है पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस के लिए। तो राजीव गांधी पंचायत सशक्तिकरण अभियान स्टार्ट किया गया था। उसके अलावा मॉडल सिटीजन चार्टर जो हमने अभी पढ़ा ही, सबकी योजना सबका विकास, ये एक इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव पंचायती राज सिस्टम से जुड़ा हुआ है। उसके अलावा मिशन अंत्योदय, ठीक है, financial services, financial resources provide करना है ग्राम पंचायत को, जिससे वो छोटे छोटे जो वहाँ पे गांव में लोग रह रहे हैं, छोटे छोटे बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, उन लोगों को मदद मिल सके। तो उसके अलावा ई ग्राम स्वराज एक वेब बेस्ड पोर्टल स्टार्ट किया गया था अकाउंटिंग एंड मॉनिटरिंग के लिए ग्राम पंचायतों की। तो ये इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव पांच लिए गए हैं जो कि कम पंचायती राज इंस्टीट्यूशन को मजबूत करने के लिए स्टार्ट किए गए थे। अब अगली बात कर लेते हैं ग्राम पंचायत डेवलपमेंट प्लान की। ग्राम पंचायत डेवलपमेंट प्लान, देखो अभी जो हमने या अभी कुछ देर पहले एक प्रोग्राम का नाम देखा था जिसका नाम था सबकी योजना सबका विकास। तो अभी यूनियन गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है P-, people's plan campaign, people's plan campaign PPC 2021, सबकी योजना सबका विकास एंड वाइब्रेंट ग्राम सभा डैशबोर्ड, जो जिससे क्या होगा कि ग्राम पंचायत डेवलपमेंट प्रोग्राम को बहुत अच्छे तरीके से लागू किया जा सकेगा और प्रिपेयर किया जा सकेगा। ग्राम सभा डैशबोर्ड क्या चीज़ है भाई? ग्राम सभा डैशबोर्ड एक्चुअली एक प्रकार का पार्टिसिपेशन को बढ़ाने का तरीका है। इसके तहत क्या होगा कि जितने भी स्टैंडिंग कमेटी हैं या ग्राम सभा है या ग्राम पंचायत की कोई छोटी लोकल बॉडी है, या नगर निगम की कोई बॉडी है, उनके साथ अगर आपस में कोलेबरेट करना है, ठीक है, तो ये एक ये प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करेगा जिसके जिसके थ्रू जो है ये लोग आपस में बैठ के मीटिंग कर सकेंगे। तो ये एक प्रकार का डैशबोर्ड है जो सभी कामों को इकट्ठा करता है, सभी लोगों को बैठने का मंच प्रोवाइड करता है। आप ऑनलाइन के थ्रू, ऑनलाइन भी इसके थ्रू मिल सकते हैं, बैठ सकते हैं। उसके अलावा जितना भी काम होगा, काम का जितना भी एक्सपीरियंस होगा, सब इस पर अपलोड किया जाएगा इस डैशबोर्ड पे। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो अभी गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया है। पूरे साल चलेगा, थ्रू आउट द ईयर चलेगा, जिससे जो है मैक्सिमम पार्टिसिपेशन हो सकेगा ग्राम पंचायत लेवल पे। अब ये ग्राम पंचायत डेवलपमेंट प्लान जो स्टार्ट किया गया है, देखो आर्टिकल 243 का जी संविधान का ये आर्टिकल जो है ये इंश्योर करता है, मैंडेट करता है ग्राम पंचायत को कि प्रिपेयर करें एक ग्राम पंचायत डेवलपमेंट प्रोग्राम, जिससे इकोनॉमिक के साथ साथ सोशल जस्टिस भी, इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो सके और सोशल जस्टिस भी इम्प्रूव हो सके। तीन इसेंशियल थिंग है जो ग्राम पंचायत डेवलपमेंट प्रोग्राम है, एक विजन प्रोवाइड करना, एक गोल प्रोवाइड करना, एक एक्शन प्लान तैयार करना जिससे ग्राम पंचायतों का डेवलपमेंट हो सके। अब इसमें जो भी बात लिखी हुई सब बोल बच्चन है, उनतीस सब्जेक्ट हैं शेड्यूल इलेवन शेड्यूल में। अब उसको जो है हमको प्राप्त करना है, वो सारी चीज़ें उनको अच्छे तरीके से इम्प्लीमेंट करना है, तो एक ग्राम पंचायत डेवलपमेंट प्रोग्राम बनाना चाहिए। ये सब चीज़ें लिखी हुई हैं, सब आपको बहुत पहले से पता है। उसके अलावा यहाँ पे लिखा है मिनिस्ट्री ऑफ पंचायत ने प्रिपेयर किया है एक model guideline for the gram panchayat development programme. Gram panchayat development programme के लिए एक मॉडल गाइडलाइन भी डेवलप किया है, उसको सभी ग्राम पंचायतों को फॉलो करना चाहिए। यही सब बात लिखी हुई है। That is not important for our claims. आगे बढ़ते हैं, मूव करते हैं। Next important good governance index की बात कर लेते हैं। गुड गवर्नेंस इंडेक्स की बात कर लेते हैं। गुड गवर्नेंस इंडेक्स अभी कौन लॉन्च किया है बताइए? गुड गवर्नेंस इंडेक्स कौन लॉन्च करता है? नीति आयोग। ठीक है, बात कर लेते हैं अभी जो है रिसेंटली लॉन्च किया गया गुड गवर्नेंस इंडेक्स ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को। ये असेस करता है स्टेट की गवर्नेंस का, जितने भी इम्पोर्टेंट, जितने भी राज्य हैं और जितने भी यूटीज़ हैं उनको, उनकी गवर्नेंस को ये जो है असेस करता है। उसके बाद बताता है कि आपके यहाँ अच्छा गवर्नेंस है, आपके यहाँ कमज़ोर है, आप पहले कैसे थे अभी कैसे हैं, ये सब चीज़ें। और कौन से क्राइटेरिया हैं? Environment, judiciary, social welfare, economic development, public infrastructure, public health, human resource development, commerce and industry, agriculture practices and citizen centric services. ठीक है, सिटीजन सेंट्रिक सर्विसेज या सिटीजन सेंट्रिक गवर्नेंस, इन सबको प्रोवाइड करने के लिए गुड गवर्नेंस इंडेक्स स्टार्ट किया गया था। ठीक है, कि इसमें किसमें कितना अच्छा किसी राज्य ने काम किया है, इन सभी क्राइटेरिया पर उनको बताने का काम करता है ये गुड गवर्नेंस इंडेक्स। माफ़ कीजिए, एक फैक्ट मुझसे गलत निकल गया जो मैंने बताया कि नीति आयोग इसको प्रिपेयर करता है। नीति आयोग प्रिपेयर नहीं करता है गुड गवर्नेंस इंडेक्स को, ये प्रिपेयर करता है department of administrative reform and public grievances, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ Ministry of personnel public grievances and pension के तहत आता है, कार्मिक मंत्रालय के तहत आता है, ठीक है। तो ये उसको प्रिपेयर करता है। अभी भारत की इसमें रैंक जो दिया गया था, इससे पहले एक एक और इम्पोर्टेंट गुड गवर्नेंस इंडेक्स आया था जिसका नाम था चैलेंडलर चैलेंडलर गुड गवर्नेंस इंडेक्स। इसमें भारत की रैंकिंग थी उनचास। यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि मिनिस्ट्री ऑफ पब्लिक ग्रीवांसेस के तहत आती है, administrative reform and public grievances के तहत आती है, ठीक है। तो यहाँ पे ये पॉइंट नोट करने लायक था। ओके, 2020-21 के लिए 10 सेक्टर्स हैं जिनको चुना गया है कि इनमें काम करने की ज़रूरत है। 10 सेक्टर कौन कौन से हैं वो तो इतने इंपॉर्टेंट है नहीं कि कौन कौन से सेक्टर 10 इंपॉर्टेंट है, और उस कैटेगरी के तौर पे चार राज्यों को चार कैटेगरी में बांटा गया है, वो सब इतना फैक्ट इंपॉर्टेंट नहीं है। हम बात कर लेते हैं कि कौन सा स्टेट टॉप किया है। तो यहाँ पे देख लीजिए कि आ, सबसे इम्पोर्टेंट स्टेट है Gujarat. Group A state, group B state ऐसे बांटा गया है, ठीक है। ग्रुप ए स्टेट में गुजरात ने टॉप किया है एंड कंपोजिट रैंकिंग में मध्य प्रदेश ने मध्य प्रदेश ने ग्रुप बी स्टेट में जो है टॉप किया है। तो मध्य प्रदेश ने ग्रुप बी में और गुजरात ने जो है ग्रुप ए में टॉप किया है। अगर नॉर्थ ईस्ट और हिल स्टेट की बात करें तो हिमाचल प्रदेश ने टॉप किया है इस वाले रैंकिंग में। Transformational aspirational district programme T A D P ये अभी स्टार्ट किया गया था। तो इसमें क्या काम है कि देखो किसी पर्टिकुलर ज़िले को सेलेक्ट करना और उसकी क्षमताओं को देखना कि उस ज़िले में क्या पोटेंशियल है कि किस चीज़ पर ज़्यादा काम कर सकता है, किस चीज़ को ज़्यादा उत्पन्न कर सकता है, मैन्युफैक्चरिंग का अच्छा हब है या एग्रीकल्चर का अच्छा हब है, तो उस हिसाब से उसकी जो भी क्षमता है उसको पहले पहचानना और उसको पहचान कर उस क्षमता पर काम करना इस ट्रांसफॉर्मेशनल एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम का मेन एम है। अब इसके तहत तकरीबन 115 ज़िले हैं जो सेलेक्ट किए गए हैं और इस ये पूरी तरीके से स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा चला जाता है कि स्टेट गवर्नमेंट इसकी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी देती है कि स्टेट गवर्नमेंट इस प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करेगी। उनचास इंडिकेटर्स बनाए गए हैं, ठीक है, पाँच करोड़ थेमेटिक एरियाज़ पे उनचास इंडिकेटर्स हैं जिसमें nutrition, health, education, agriculture, financial inclusion, उसके अलावा स्किल डेवलपमेंट और बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर को भी काउंट किया गया। तो ये सब इतना इंपॉर्टेंट है नहीं। इसमें क्या क्या फैक्ट इंपॉर्टेंट है, काम क्या है, कितने डिस्ट्रिक्ट आए हैं इसके तहत, कौन मेजरली इस प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट कर रहा है, तो स्टेट गवर्नमेंट इसको इम्प्लीमेंट कर रही है, ठीक है। तो बस इतनी सी बात थी इस वाले न्यूज़ में। एक इंडेक्स बचा हुआ है जो डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस इंडेक्स के नाम से जाना जाता है। तो अभी ये चर्चा में था, जम्मू कश्मीर के एडमिनिस्ट्रेशन ने अभी इसको लॉन्च किया है, ठीक है। अभी वहाँ के जो 20 ज़िले हैं जम्मू कश्मीर के, तो वहाँ पर इसको जो है लागू किया जाएगा। तो district good governance index department of administrative reform and public grievances ने स्टार्ट किया है इसको। तो यानी कार्मिक मंत्रालय का जम्मू कश्मीर एडमिनिस्ट्रेशन के साथ एक समझौता किया गया और उसके बाद इस डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस इंडेक्स को स्टार्ट किया गया। 20 ज़िले जो जम्मू कश्मीर के हैं वहाँ पर इसको लागू किया जाएगा। और जम्मू कश्मीर, जम्मू डिस्ट्रिक्ट जो है इस लिस्ट में, इस डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस लिस्ट में जम्मू जो डिस्ट्रिक्ट है जम्मू कश्मीर का, उसने टॉप किया है। उसके अलावा डोडा, फिर सांबा, पुलवामा, फिर श्रीनगर, उन्होंने जो है इस इंडेक्स में बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। सेम काम इसका भी है, डिस्ट्रिक्ट के पोटेंट को पहचानना और उसके बाद उसी हिसाब से उसका डेवलपमेंट करना, ठीक है। तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर डेवलपमेंट के लिए ये प्रोग्राम स्टार्ट किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ पब्लिक ग्रीवांस है, यानी कि कार्मिक मंत्रालय के तहत स्टार्ट किया गया है। तो बस इस वाले वीडियो में यहीं पर रुकेंगे हम लोग, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग रिमेनिंग चीज़ें कवर करेंगे। Thank you so much for watching.